Welcome friends, स्वागत है आपका अपने चैनल indian kanoon in hindi में। तो आज की वीडियो में हम supreme court के द्वारा दिए गए advocate ki law degree के फैसले के बारे में बात करेंगे कि supreme court के द्वारा इस तरह का ऑर्डर क्यों पास किया गया। 2015 में bar council of india के द्वारा certification and place of practice के लिए रूल्स बनाए गए और इन रूल्स के तहत स्टेट बार काउंसिल को डायरेक्शन दी गई कि वो अपनी स्टेट के Advocates की वेरिफिकेशन करे और उसे bar council of india के पास भेजे। bar council of india की डायरेक्शन पर स्टेट बार काउंसिल ने एडवोकेट की वेरिफिकेशन का प्रोसेस शुरू किया, लेकिन इस वेरिफिकेशन को बहुत सारे हाई कोर्ट में चैलेंज भी किया गया। इसके बाद bar council of india के द्वारा supreme court में एक ट्रांसफ़र पिटीशन फाइल की गई कि सभी हाई कोर्ट्स में जो भी पिटीशन फाइल की गई है अगेंस्ट the verification process, उन्हें ट्रांसफ़र करके supreme court में लाया जाए। इसके बाद bar council of india के द्वारा इस वेरिफिकेशन प्रोसेस को पूरा करने के लिए एक हाई लेवल कमेटी भी बनाई गई, लेकिन जब कमेटी ने काम करना शुरू किया तो उनके सामने सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये आई कि वेरिफिकेशन जिसके लिए भी यूनिवर्सिटी के पास वो रिक्वेस्ट भेजते, वो वेरिफिकेशन की फ़ीस मांगने लगती। इसके लिए supreme court में एक एप्लीकेशन लगाई गई और supreme court ने ये कहा कि वेरिफिकेशन के लिए किसी भी यूनिवर्सिटी के द्वारा फ़ीस नहीं ली जाएगी। जब Advocates की डिग्री को Verify किया जाएगा तो कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स को Verify किया जाएगा? सबसे पहले एडवोकेट की डिग्री, उसके बाद एडवोकेट का एनरोलमेंट सर्टिफिकेट, उसके बाद एडवोकेट के एजुकेशनल सर्टिफिकेट। इस काम को करने के लिए supreme court के द्वारा हाई लेवल कमेटी भी बनाई गई है और इस कमेटी में तीन जस्टिस होंगे। पहले जस्टिस दीपक गुप्ता, दूसरे इलाहाबाद हाई कोर्ट के रिटायर्ड जस्टिस अरुण टंडन और तीसरे दिल्ली हाई कोर्ट के former chief justice Rajendra Menon. इसके अलावा दो सीनियर Advocates भी होंगे जिनका नाम है एडवोकेट राकेश द्विवेदी और दूसरे हैं मनिंदर सिंह। इसमें तीन member bar council of india के भी होंगे। तो इस जजमेंट का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, वहां पर जाकर आप इसे डाउनलोड करके पढ़ भी सकते हैं। तो I hope दोस्तों इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। तो ऐसे ही कानून से संबंधित जानकारियां पाने के लिए आप मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। वीडियो में लास्ट तक जुड़े रहने के लिए आप सभी लोगों का धन्यवाद।